सबसे पहले ये जो लटकता हुआ दिख रहा है क्या है पता है ये वाइरलेस चार्जिंग के लिए है ये देखो चार्ज हो रहा है ये बंद हो गया फिर स्टार्ट औफ स्टार्ट आफ खुश तो बहुत हो गया आप ऐसा क्या हो या एपल वाच तीन हजारे मिलना सुरू हो यह इम ह fri यह चोवाक थो को से एपल वाच इंटि रहें इस वीटी पर इसे परो मैं डिवाइट किया है है जब देख लेते हैं क्या है यह आई यह देखता है où लारत? इसका अगनी परिक्षा मैं लूंगा अगर Ice Boom Pro Max याद होगा उसका मैंने अगनी परिक्षा लिया था था और इसमें वह फेल हो गया था यह देखेंगे यह पास होता है यह फेल होता है तो सबसे पहले box open करते हैं एक बड़ा सा पुष्टक यहाँ पर दिया गया है जिसमें पूरा watch के बाड़े में लिखा गया हम तो syllabus complete ने किये यह कहां से पढ़ेंगे ओहो यहाँ पर strap का एक अलग box है लगता है सारा पैसा box में ही लगा दिया गया है चलो कोई नहीं और अच्छी बात है वाव क्या strap है quality तो काफी अच्छा लग रहा है यार यह हमारा smart watch क्या बात है वो quality तो अच्छा लग रहा है एंड यहाँ पर है एक और box अच्छा wireless charger दिया गया है क्या बात और कुछ है क्या nothing box open करने के बाद मैंने घरी निकाल लिया है हाथी के पास दो दांत होता है एक दिखाने का और दुसरा चवाने का यह जो है यह दिखावा वाला दांत है चवाने वाला दांत तो औरिजिनल 60,000 में देखने हूं मिलेगा तो बात करते इसके बिल्ड है डिजाइन का तो इसका बिल्ड है मक्कन है गई इस एक दम बटर मक्कन जितना अच्छा वोलो सब इसमें फिट है जैसा मेरे पास यह तीनों स्मार्ट वाच लगए पांच हर के राउंड का है और यह तीन हजार का है बिल्ड यहाँ पे इस तीनों से काफी इसका दिया गया है और इस तीनों स्मार्ट वाच से इसका स्ट्रैप बहुत ही अच्छा है दिखने में यह जो वाच है यह पूरा एक्जेक्ट कॉपी है आपको कहीं से भी थोरा सा भी ऐसा नहीं लएगा कि यह वाच क्लोन है जब कोई पास आएगा और इसे आन करेगा त इसके बाद microphone बटन है left side में एक और बटन है जो इसमें काम नहीं करता है speaker grill है और एक और microphone है जो बंद किया गया है और back side में यहाँ पे sensor भड़ा पड़ा है second अब बारिस के अगनी परिक्षा का operation करेंगे देखेंगी से smartwatch के अंदर में क्या देखनी मिलता है heart rate के नाम पे क्या दिया गिया है i7 pro max में तो light दे दिया गिया था इसमें क्या में देखनी मिलता है बड़ा सा light देखते है ultra है न तो smartwatch का operation तो मैंने कर दिया है अब पीछे का दिखाता हूं यह देखो सबसे पहले यह जो लटकता हुआ दिख रहा है क्या है पता है यह wireless charging के लिए अब यहाँ पर देखो इसमें आपको magnet भी देखने हो मिलता है तो magnet से चिपक जाता है फिर wireless charge होता है तो यहाँ पर देखो यह देखो charge हो रहा है यह बंद हो गया फिर start off तो इस तरह से आप charge में लगा सकते हो यह खोल कर नहीं अराम से लगाना ओके अब यहाँ पर आपको कुछ और दिखाते हैं यह जो एरिया देख रहे हो यह sensor का यहाँ पर one two three four four sensor है अब यह split two और heart rate के लिए बस दिया गया है अब देखते हैं कैसे यह काम करता है यह रा heart rate मैं start किया और यहाँ पर light देखो blink हो रहा है किस तरह से must red और green का combination में light जल रहे हैं और काफी अच्छा दिख रहा है अंदर से और यह उपर से लग जाता है तो कुछ ऐसा दिखता रहता है और यह हट जाता है तो कुछ ऐसा द नहीं हूँ क्या advanced technology है चाइना से सीखो कुछ फूरा का फूरा fake है यहाँ पर sensor SPO2 और इसके बाद heart rate सब ऐसे ही काम करता है अब smartwatch के थोड़ा और अंदर घुशने की कोसिस करते हैं तो यह sensor और यह इसका battery battery को कुछ इस तरह सम चाहें तो निकाल सकते है ऐसे smartwatch को switch up कर लेना चाहिए था मुझे बट कोई नहीं मैं तो इससे ही करूंगा यहाँ पर देखो यह battery और यह side में लगा हुआ speaker और यह इसका crown button और यह इसका power button जो कुछ इस तरह से यहाँ पर set किया गया है और यह इसका main motherboard दिया गया है और यह जो देख रहे हो यह है इसका motor अब smartwatch कुछ ऐ इसे है अभी और back से कुछ ऐसा दिख रहा है लास्ट यह हमारा regular smartwatch है और यह हमारा apple watch ultra clone वाला है अब इस दोनों का conclusion का time आग दिया है अब इस दोनों में से आपको कौन सभाई करना चाहिए इस smartwatch के जगा पर कोई और भी smartwatch हो सकता है मैं अभी इसे pick करके रखा हूं तो इस काफी गंदा है यहां पर काफी लैगी सा है और यह देखो टच कितना गंदा काम कर रहा है बस दिखावे में अच्छा है और अंदर का सारा चीज आपको बहुत ही गंदा लगने वाला है यहां पर आप heart rate देख सकते है 110 108 तो काफी similar सा आपको यहां पर heart rate का data देखने हो मिलेगा बस यहां पर SPO का data ज्यादा अच्छा नहीं है बट यहां पर जो data वेगरा है यह सरी से detect कर लेता है यहर में detect तो नहीं करता है इसके जैसे यह हमारा Chinese app का UI जैसा देख सकते हो बहु आपको Bluetooth से connect करना पड़ता है बारवार तो यह मुझे ज्यादा अच्छा लगा यहां पर दोनों का compare करने के बाद जो clone watch है इसका display brightness तो आपको काफी तगरा देखने हो मिल जाता है बट इसका जो display इसमें आपको emulet display देखने हो मिलता है एप में यहां पर इसका app काफी अच जबता है तो यह सब्ध भाई अवाज कैसा आड़ा है मेरा ओके तुम्हें पता है अभी मैंने smart watch को operation कर दिया अफल वाच अल्टरा का यह इसलिए क्योंकि इसका mic देखना था यार काम वगरा करता है ज़श्ट ऐसे ही है तो यहां पर speaker लगा तो लगा हुए है अवाज अच्छा नहीं आरा ओके चलो ठीक है ब्रो करते हैं एक चीज मैंने इस smart watch में notice किया जब मैं call पे था तो इसमें कुछ इस तरह का वाच था जो बहुत ही annoyed type का था और मुझे काफी irritate कर रहा था तो मैं finally यह बोलना चाहूंगा यह जो clone watch है इसमें पैसा डालना पूरी तरस से आपका पैसा डूबने के बढ़ावर है क्योंकि यार बस दिखावे के लिए लेना चाहते हो तो ले लो लेकिन कोई काम का नहीं है यहाँ पर लेना चाहते हो तो ऐसा वाच लो कम से कम चलेगा साल दो साल और यूज करोगे तो अच्छा भी लाएगा और दिखने में खडाब नहीं लगता है यह आप ले सकते हो इसके जब पर और पर प्राइस सिग्मेंट का होगा अंडर 3000 या अंडर 35 500 के राउन में जो आप बाइक कर सकते हो तो आई होब गाईस आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के लाइक कीजिए और यह जो रिभीव ए स्टाइल था यह थुरा सा अलग था जो आप देख रहे थे यूट्यूब पे इसका करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो इस तरह के वीडियो देखना अगर आपको अच्छा लगते है तो आपसे मिलते हैं इन टेश्टी वीडियो में तब तक लिए गुडबाई हैव गुड़ डे बबाई